तो बच्चों को मालूम होना चाहिए कि सफ़र के शुरू से पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि हम Trekking क्यों करते हैं। What are the objectives of trekking. पहले देखते हैं कि Trekking क्या होता है। Trekking होता है कि to visit to the countryside on foot, गाँव देहात की तरफ कूच करना, सफ़र पर जाना, वो भी पैदल, for a longer period of time, जिसमें बहुत वक्त हमें लगे। हम Trekking के लिए कोई सैरगाह चुनते हैं, कोई पहाड़ी दर्रा चुनते हैं, कोई आबशार चुनते हैं, तो ऐसे रास्ते जहाँ पर से चलना आम हालात में मुश्किल होता है। तो Trekking का मकसद ये है कि हम खुद देखें कि ऐसे भी लोग हैं जो इन बस्तियों में गुज़र बसर करते हैं, उनकी हालात ज़िंदगी कैसी रही होगी। Trekking का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि हमें ज़िंदगी में बेशुमार मसाइल होते हैं, हम बार बार उन मसाइल से घबरा जाते हैं दो चीज़ों की वजह से। एक तो ये कि एक पहली चीज़ ये होती है, हमारा जिस्म जो है वो साथ नहीं देता, हमारी जो फिज़िकल फिटनेस है वो कम होती है। और दूसरा ये कि हमारा दिमाग कमज़ोर होता है, हम मेंटली स्ट्रांग नहीं होते। तो फिज़िकल फिटनेस को बहाल करने के लिए और मेंटालिटी को स्ट्रांग करने के लिए हम Trekking का इंतखाब करते हैं। देखिए बच्चों, कितनी चीज़ें हम यहाँ से खरीद देख सकते हैं। पहली बात ये, हम अपनी ज़िंदगी में, भाग दौड़ वाली ज़िंदगी में बार बार ये देखते हैं कि गाड़ियों में चलते हैं, बाज़ारों में से गुज़रते हैं, वहाँ पोल्यूशन ज़्यादा होता है, तनाव होता है, ज़हनी तनाव। कम से कम एक दिन के लिए हम तय करते हैं आज के दिन ट्रैफिक का की कोई खलल नहीं, जो डिस्ट्रैक्शंस है उनमें से कोई नहीं, पोल्यूशन कोई नहीं, आज हम पोल्यूशन फ्री अपनी टांगों पर चलकर किसी जगह का दौरा करेंगे। तो पहली बात यह हुई कि हम डिस्ट्रैक्शन से दूर जाते हैं। जब हम डिस्ट्रैक्शन से दूर जाते हैं, सबसे बड़ा पॉइंट होता है हम फोकस नहीं कर पाते हैं किसी चीज़ पर। क्यों नहीं करते? फिर वही डिस्ट्रैक्शन। हमारे इर्द गिर्द ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारा दिल बार बार अपनी तरफ खींच लेते हैं, तो हम एक ही चीज़ पर फोकस नहीं कर पाते। हम उस क्राउडेड प्लेस से दूर आते हैं, जंगल में आते हैं। यहाँ हमारी आंख सिर्फ एक ही चीज़ देखती है, बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़, लश ग्रीन फॉरेस्ट्स, आबशार, दूसरी चीज़ें। आप चाहकर भी इनसे अलावा कोई चीज़ नहीं देखते। कोई आपकी आंख टिक जाती है किसी खूबसूरत मंज़र पर, शायद लंबे लंबे दरख्तों पर, शायद ऊंची ऊंची पहाड़ियों पर, शायद आबशारों पर, तो आपका फोकस पॉइंट बन जाता है। बार बार यही चीज़, यही चीज़, यही चीज़। दूसरी बात, ग्रीनरी, ग्रीनरी हम बार बार देखते हैं, इससे हमारी जो माइंड होता है ये इस डिस्ट्रैक्शन से दूर हो जाता है और हमारा माइंड कहीं न कहीं पीसफुल हो जाता है। जब हमारा माइंड पीसफुल हो जाए, हम ज़िंदगी को बेहतर तरीके से जी सकते हैं। तो हमने इन तमाम चीज़ों से छुटकारा पाया। एक और चीज़, ज़िंदगी में बहुत सारे मसाइल होते हैं, हम अक्सर घबरा जाते हैं। क्यों ना हम ऐसा करें कि हम खुद के लिए मसाइल ढूंढ के लाएँ और एज ए सपोर्ट उनको हल करने की कोशिश करें। इसी के लिए Trekking की जाती है। जब आप Trekking पर निकलते हैं, आपको पता होता है हमें बहुत ज़्यादा ज़्यादा आज मशक्क़त उठानी है, पैदल चलना है, एक घंटे के लिए नहीं, तीन चार पाँच छः घंटों के लिए। रास्ता आसान नहीं, दुश्वार है, कहीं पर भी आप गिर सकते हैं, फिसल सकते हैं, आपको नुकसान भी हो सकता है, मगर आप उसे घबराते कोई आप खुद से एक चुन लेते हैं, आज हम मुश्किल को चुनें। मुश्किल को चुनकर क्या करेंगे, हमारा जिस्म बहुत थक जाएगा, जिस्म शायद जवाब ही देगा, थक जाएगा, थक जाएगा, और दिमाग बार बार सोचेगा क्यों न वापस आए, क्यों न वापस आए, मगर आपने तय कर लिया है हम एक डेस्टिनेशन तक पहुंच ही जाएंगे। हम एक डेस्टिनेशन, चाहे थकावट कितनी ही हो, तो इस तरह हम अपने माइंड को भी ट्रेन करते हैं और अपने जिस्म को भी ट्रेन करते हैं। इसके अलावा एक और पॉइंट होता है, हम आम ज़िंदगी में लग्जरीज ऑफ लाइफ ढूंढते हैं, शायद अच्छी गाड़ी, शायद अच्छी सवारी, अच्छा मकान, अच्छी फैसिलिटीज़, मगर जो हमारे पास छोटी छोटी चीज़ें हैं उनकी हम कदर कीमत नहीं जानते। इस Trekking के दौरान हमें पता चलता है कि लग्जरी कोई और चीज़ होती है। आप थक हार के आगे बढ़ते हैं, जिस्म जवाब देता है, भूख से निढाल है, ऐसे में आपको कोई एक पानी की गिलास पिलाता है और जब आप पानी पीते हैं थक हार के, आपको महसूस होता है कि ज़िंदगी में इस जैसी खूबसूरत ड्रिंक मैंने कभी नहीं पी है। So you discovered a luxury in a simple cup of water. ये किस चीज़ से हमें मिलता है? ये सिर्फ Trekking के दौरान हमें मिलता है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। Trekking का एक मकसद ये भी है, हम उन जगहों का की तलाश करें जिन पर लोग आमतौर जाते नहीं। क्यों नहीं जाते? रास्ता ख़राब है। तो हम बार बार अब जाते हैं Trekking के लिए, उन जगहों की खोज करते हैं और वहाँ जैसे हमारे यहाँ एक भाई आए हैं, नोमेड भाई, हाँ जहांगीर साहब नोमेड भाई की तरफ आपके नोमेड भाई जो इन बस्तियों में रहते हैं, देखिए उनका लाइफ स्टाइल कितना आसान होता है। अगर आप इनके पास जाएंगे, छोटा सा मकान होगा, एक कमल होगी, हाँ खाने पीने की कुछ चीज़ें। हम देखते हैं कि लोग किन दुश्वार हाल, हालात में ज़िंदगी गुजारते हैं। हमें ज़िंदगी को करीब से देखने का मौका मिलता है। यह भी एक Trekking का मकसद है। इस तरह बहुत सारे मकासद हैं। हाँ, हम अपनी फ़ोटो गैलरी बना सकते हैं। हम फ़ोटो गैलरी घर में फ़ोटो उठाते हैं और फिर उन पर फ़ख्र करते हैं कि कितनी खूबसूरत। मगर हम नेचर के करीब आते हैं। जब हम नेचर के करीब आते हैं, हम नेचर की एक का एक हिस्सा है, तो नेचर के करीब आकर हम यहाँ अच्छी फ़ोटो गैलरी भी बना सकते हैं। इंसान को गुरूर होता है, शायद मैं इस दुनिया का राजा हूँ, सब कुछ मेरे कब्ज़े में है। मगर जब ऊंचे ऊंचे पहाड़ हों, ऊंचे ऊंचे दरख्त हों, इंसान फिर कंपेयर करना चाहता है कि देखिए इतना बड़ा पहाड़, इतने बड़े दरख्त, तो हम कितने, हम किस खेत की मूली है। इंसान को एहसास होता है।
हम इस कायनात के मुकाबले में बहुत छोटे हैं। इतने सारे दरूस देता है हमें ये Trekking। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, हमारा परसेप्शन बदल जाता है। घर पर हम कुछ और सोच के आते हैं, यहाँ हम कुछ और जान लेते हैं। इसलिए जब भी हम Trekking जाएंगे, एक के साथ एक हाथ मिलाकर कोई हमारा दोस्त पीछे रह जाएगा, हम उसका हाथ पकड़ेंगे। Trekking यही सिखाती है कि एक दूसरे की मदद करो, अपनी मदद करो। और Trekking ये भी सिखाती है हम मुश्किल हालात में कैसे अपने मकासद को पहुँच सकते हैं। क्योंकि मैंने कहा कि हम Trekking में क्या करते हैं, हम एक हदफ रखते हैं, गोल रखते हैं, गोल तक पहुँचना ही पहुँचना है, चाहे कैसे भी हालत हो। हाँ, Trekking हम ये भी सिखाता है कि it is never it is never it is never any I may say calamity that if you fail. Fail होना कोई बुरी बात नहीं, क्योंकि नेचर कभी भी कोर्स बदल सकता है। हमें किसी दूर जगह तक पहुंचना है, ऐसे में मौसम ख़राब हुआ तो आपका जो ट्रेनर होता है जहांगीर साहब, वो कहेंगे चलो अब वापस लौटते हैं। हालांकि मंजिल अगर सौ मीटर ही दूर क्यों न हो, हम उसके कहने पर लौटते हैं, क्योंकि जंगल का पता नहीं, नेचर का पता नहीं कब, तो हम आसानी के साथ वो फेलियर भी मानते हैं। ज़िंदगी में हमें फेलियर भी मिलते हैं।